हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका मेरे यूट्यूब चैनल पर। देखिए, इस वाले वीडियो में हम लोग नवंबर माह के कुछ इंपॉर्टेंट करंट अफेयर के वाले क्वेश्चन करेंगे। यह वाले क्वेश्चन आपके सहायक समीक्षा अधिकारी, समीक्षा अधिकारी और साथ में पीसीएस की परीक्षा के लिए इंपॉर्टेंट है। तो चलिए शुरू करते हैं। निम्नलिखित में से किस स्थान किस स्थान पर रिलायंस इंडस्ट्रीज़ ने अपना पहला स्टैंड एलोन स्वदेश हस्तकला स्टोर का उद्घाटन किया है? कहाँ पर किया है? हैदराबाद में। इसमें देखिए कौन किसने किया है? रिलायंस इंडस्ट्रीज़ ने किया है। और स्टैंड एलोन हस्तकला स्टोर, इसका नाम क्या रखा है? स्वदेश। इतने जो है आपके लिए पॉइंट इंपॉर्टेंट है। अगला क्वेश्चन, भारत के पहले नंबरलेस क्रेडिट कार्ड के संबंध में निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही है? पहला कथन क्या है? अक्टूबर 2023 में भारत में निजी क्षेत्र के प्रमुख बैंकों में से एक एक्सिस बैंक ने फिनटेक स्टार्टअप फाइव के साथ साझेदारी में देश का पहला बिना नंबर वाला credit card launch credit card launch किया है। दूसरा कथन है, एक्सिस बैंक का यह नंबरलेस क्रेडिट कार्ड जो है वह रूपे के द्वारा संचालित होगा। अगला पॉइंट है, इस क्रेडिट कार्ड को यूपीआई से भी लिंक किया जा सकता है। इसमें कौन-कौन से कथन सही हैं? इसमें जो है तीनों कथन जो है आपके सही होंगे। इसमें जो है तीनों कथन आपके जो है सही हो जाएंगे। अब इसमें जो है आपको जो है देखना क्या-क्या है, एक तो किस बैंक ने, एक्सिस बैंक ने, और इसको जो है रूपे से लिंक कर सकते हैं, और फिनटेक स्टार्टअप फाइव के साथ में साझेदारी की है। अगला क्वेश्चन, नवंबर 2023 को भारत के वित्त मंत्री निर्मला सीतारमण ने किस देश में भारतीय स्टेट बैंक की शाखा का उद्घाटन किया है? कहाँ किया है? श्रीलंका में किया है। ये वाला क्वेश्चन काफ़ी इंपॉर्टेंट है। नवंबर में निम्नलिखित में से किस देश ने वर्ष 2013 में सीरिया में नागरिकों के खिलाफ प्रतिबंधित रासायनिक हथियारों के इस्तेमाल पर सीरिया के राष्ट्राध्यक्ष, उनके भाई और दो वरिष्ठ अधिकारियों के लिए अंतर्राष्ट्रीय वारंट जारी किया है? ये फ्रांस ने जारी किया है। फ्रांस ने अंतर्राष्ट्रीय वारंट जारी किया है सीरिया में नागरिकों के खिलाफ प्रतिबंधित रसायन का प्रयोग करने के कारण उनके जो है राष्ट्राध्यक्ष और उनके भाई, इनके खिलाफ जारी किया है। नेक्स्ट क्वेश्चन, इसमें से गलत कथन का जो है चयन करना है। पहला कथन है, नवंबर 2023 को डोमिनिका डोमिनिका कैरेबियाई द्वीप ने लुप्त प्राय स्पर्म व्हेल की सुरक्षित के लिए सुरक्षित के लिए दुनिया का पहला समुद्री संरक्षित क्षेत्र बनाया है। दूसरा कथन है, आइसलैंड ने नवंबर 2023 को देश के दक्षिण पश्चिमी रेगजेन रेगजेंस प्रायद्वीप में शक्तिशाली भूकंपों की एक श्रृंखला के बाद आपातकाल की स्थिति घोषित की है। इसमें से दोनों कथन सही हैं, यानी कोई भी कथन गलत नहीं है। इसमें से देखिए ये याद रखना है, डोमिनिकन जो कैरेबियाई द्वीप है उसने पहला स्पर्म व्हेल संरक्षित क्षेत्र बनाया है। दूसरा ये कि किसने आपातकाल घोषित किया है द्वीपों की भूकंप की श्रृंखला के कारण, ये जो है आइसलैंड ने घोषित किया है।
अगला क्वेश्चन, सितंबर 2023 को भारत के पहले मानचित्र संग्रहालय जॉर्ज एवर जॉर्ज एवरेस्ट मानचित्र संग्रहालय का उद्घाटन उत्तराखंड के मसूरी में किसने किया है? यह जो है वहाँ के जो उत्तराखंड के पर्यावरण मंत्री हैं सतपाल महा महाराज, इन्होंने किया है। इसमें आपको याद रखना है कि जो एवरेस्ट मानचित्र संग्रहालय है इसका उद्घाटन मसूरी में हुआ है, उत्तराखंड के। अक्टूबर 2023 को केंद्रीय मंत्री मनसुख मंडाविया ने किस राज्य के पहले किस राज्य के पहले मेडिकल कॉलेज का उद्घाटन किया है? यह जो है नागालैंड में जो है नागालैंड के पहले मेडिकल कॉलेज का उद्घाटन किया गया है। अक्टूबर 2023 में भारतीय प्रतिस्पर्धा आयोग द्वारा लैंको अमरकंटक पावर लिमिटेड में निम्नलिखित में से किन किन कंपनियों की 100 प्रतिशत हिस्सेदारी के प्रस्तावित अधिग्रहण को मंजूरी प्रदान की गई है? यह जो है पांच कंपनी चार कंपनियां हैं इसको जो है मंजूरी प्रदान की गई है। <clears throat> पहला है पीएफसी प्रोजेक्ट्स लिमिटेड, दूसरा है एसजेवीएन लिमिटेड, तीसरा है आई सी आर ई सी लिमिटेड, चौथा है Damodar valley Damodar valley corporation. इसमें आपको ये वाली कंपनी जो है याद रखना है, कौन सी? लैंको अमरकंटक पावर लिमिटेड। अक्टूबर 2023 में पश्चिमी प्रशांत महासागर के ऊपर आए कोइनू नामक तूफान ने निम्नलिखित में से किस देश को सर्वाधिक प्रभावित किया है? ये प्रभावित किया है एक तो आपको ताइवान और एक है हांगकांग, इस क्षेत्र को सबसे ज़्यादा प्रभावित किया है। कौन सा चक्रवात था? कोइनू जो है चक्रवात आया था। अक्टूबर 2023 में कोइनू नामक जो है तूफान ने सर्वाधिक प्रभावित देश जो है थे वो ताइवान और हांगकांग थे। चीन और फिलीपींस आंशिक रूप से भी प्रभावित हुए हैं। इस तूफान से चीन का प्रांत गुआंगडोंग सबसे अधिक प्रभावित हुआ है। कोइनू चक्रवात कहाँ आया है, इसकी जो है पोजीशन याद रखनी है। नेक्स्ट क्वेश्चन, 2 अक्टूबर 2023 को गांधी जयंती के अवसर पर मध्य प्रदेश के ग्वालियर में दिव्यांगजनों के लिए मध्य प्रदेश के ग्वालियर में दिव्यांगजनों के लिए भारत के पहले हाईटेक खेल प्रशिक्षण केंद्र अटल बिहारी वाजपेयी प्रशिक्षण केंद्र का शुभारंभ किसने किया है? नरेंद्र मोदी जी ने किया है। ग्वालियर में दिव्यांगजनों के लिए प्रशिक्षण केंद्र किसके नाम पर किया गया है? अटल बिहारी वाजपेयी के नाम पर। निम्नलिखित में से भारत का कौन सा पड़ोसी देश आवारा कुत्तों के संपूर्ण आबादी का सफलतापूर्वक बंधी बंध्याकरण और टीकाकरण करने वाला दुनिया का पहला देश बन गया है? ये देश बन गया है भूटान।
नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्नलिखित में से कौन सा कथन आपको बताना है गलत है? हाल ही में थाईलैंड, श्रीलंका और मलेशिया ने भारतीयों के लिए अपने देश में वीज़ा मुक्त प्रवेश देने की घोषणा की है। दूसरा कथन है दूसरा कथन है नवंबर 2023 में यमन के विद्रोही संगठन हूती ने लाल सागर में गैलेक्सी लीडर नामक मालवाहक जहाज़ को हाईजैक किया है। दोनों कथन सही हैं। किस किस देश ने जो है भारत को वीज़ा मुक्त प्रवेश देने के लिए घोषणा की है अभी हाल ही में? एक थाईलैंड, एक श्रीलंका, एक मलेशिया। और जो यमन के हूती विद्रोही हैं, इन्होंने किसका किस जो है मालवाहक जहाज़ का को जो है किडनैप किया था? Galaxy leader. नेक्स्ट क्वेश्चन, हाल ही में जर्मनी के फ्रैंकफर्ट में पचहत्तरवां फ्रैंकफर्ट पुस्तकालय मेला जो है आयोजित किया गया है। ओके, ये जो है 18 से 22 अक्टूबर के लिए लिए आयोजित किया गया है। ये पुस्तक मेला जो है वो फ्रैंकफर्ट में आयोजित किया गया है, ये याद रखना है। सही कथन या कथनों का चयन करना है। सितंबर 2023 में तमिलनाडु का प्रसिद्ध यूनेस्को तन का प्रसिद्ध यूनेस्को विश्व प्रसिद्ध धरोहर स्थल मामल्लपुरम में ऐतिहासिक मामल्लपुरम में ऐतिहासिक शोर मंदिर ने भारत का पहला पहला हरित ऊर्जा पुरातत्व स्थल बनकर एक महत्वपूर्ण उपलब्धि हासिल की है। दूसरा कथन है, नेपाल अपने देश में आधिकारिक तौर पर समलैंगिक विवाह को पंजीकृत करने वाला करने वाला पहला दक्षिण एशियाई देश बन गया है। कौन सा कथन सही है? इसमें दोनों कथन सही हैं। यानी जो तमिलनाडु का मंदिर है, शोर मंदिर, यह जो है पहला हरित ऊर्जा पुरातत्व स्थल बन गया है और नेपाल ने समलैंगिक विवाह को पंजीकृत किया है। यह जो है दक्षिण एशिया का पहला देश है। अगला क्वेश्चन, निम्नलिखित में से किस राज्य में मंत्रिमंडल ने 18 अक्टूबर 2023 को राज्य में बाघ अभ्यारण्यों की सुरक्षा के लिए विशेष बाघ सुरक्षा बल का गठन किया है? यह जो है अरुणाचल प्रदेश ने किया है। विशेष बाघ सुरक्षा बल का गठन अरुणाचल प्रदेश ने किया है। नेक्स्ट क्वेश्चन हम लोग देखेंगे, नींव साहित्य नींव साहित्य महोत्सव 2023 के बारे में निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही है? नींव साहित्य महोत्सव का आयोजन 7 और 8 अक्टूबर को नींव अकादमी यमलूर के बेंगलुरु में की की गई है। बेंगलुरु में जो है आयोजन हुआ है इसका। इसकी जो थीम थी वह थी what is childhood without stories. और अगला कथन है, इस महोत्सव की शुरुआत 2017 में की गई थी और इसके बाद में 2018 में न्यू बुक अवार्ड की शुरुआत की गई है। इसमें से कौन सा कथन आपको बताना है सही है? इसमें जो है सभी कथन सही हैं।
यानी बेंगलुरु में इसका आयोजन किया गया है। थीम इसकी थी what is childhood without stories और 2017 में इसकी शुरुआत की गई थी। 2018 में इसके लिए एक अवार्ड की शुरुआत की गई। नेक्स्ट क्वेश्चन है, प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी ने अक्टूबर 2023 को किस राज्य में वीडियो कॉन्फ्रेंस के माध्यम से एक सौ इक्यावन प्रमोद महाजन ग्रामीण कौशल्य विकास केंद्रों का शुभारंभ किया है? महाराष्ट्र में किया है। कितने? पाँच सौ इक्यावन। किस नाम से? प्रमोद महाजन ग्रामीण कौशल्य विकास केंद्रों का शुभारंभ किया है। नेक्स्ट क्वेश्चन, सही कथन या कथनों का चयन कीजिए। प्रधानमंत्री मोदी ने रानी दुर्गावती के पच के पाँच सौवें जन्म शताब्दी समारोह के अनुरूप जबलपुर में वीरांगना दुर्गा वीरांगना रानी दुर्गावती स्मारक और उद्यान का भूमि पूजन किया है। प्रधानमंत्री द्वारा वीरांगना रानी दुर्गावती की 500वीं जयंती पर सिक्का और डाक टिकट जारी किया गया है। वीरांगना दुर्गावती बाघ अभ्यारण्य भारत का चौवनवा बाघ अभ्यारण्य बन गया है। इसमें से बताना है कौन से कथन सही है। ये तीनों कथन आपके सही हैं। ये वाला क्वेश्चन काफ़ी इंपॉर्टेंट है। नेक्स्ट क्वेश्चन हम लोग देखेंगे। निम्नलिखित में से बताना है कौन सा कथन सही है। पंजाब और हरियाणा उच्च न्यायालय ने पंजाब और हरियाणा उच्च न्यायालय ने 17 नवंबर 2023 को हरियाणा सरकार द्वारा 2022 2020 में पारित उस कानून को रद्द कर दिया है जो राज्य के निवासियों को निजी नौकरियों में 75 प्रतिशत आरक्षण का प्रावधान करता था। किस राज्य में? हरियाणा और पंजाब और हरियाणा उच्च न्यायालय। कौन सा राज्य था? हरियाणा। पचहत्तर प्रतिशत आरक्षण दिया गया था 2020 में। कोर्ट ने कहा कि हरियाणा राज्य स्थानीय उम्मीदवारों को रोजगार उल्लंघन रोजगार अधिनियम 2020 संविधान के भाग तीन का उल्लंघन करता है, इसे मौलिक अधिकार शामिल किया गया है। तो ये दोनों कथन आपके सही हो जाएंगे। अगला है दिव्य कला मेला। दिव्य कला मेला के आठवें संस्करण के बारे में गलत कथन का चयन करना है, गलत कथन बताना है। इस दिव्य कला मेला का आयोजन 6 से 15 अक्टूबर को नई दिल्ली में किया गया। अगला कथन है इसका आयोजन दिव्यांगजन सशक्तिकरण विभाग सामाजिक न्याय एवं अधिकारिता मंत्रालय के द्वारा किया गया। अगला कथन है इस दिव्यांगजनों के सशक्तिकरण की दिशा में दिव्यांगजन सशक्तिकरण विभाग की एक अनूठी पहल है। इसमें से गलत कथन बताना है। इसमें जो है जो पहला कथन है ये कथन गलत है, बाकी दोनों कथन सही हैं, क्योंकि इसका जो आयोजन है वो आठ शहरों में किया गया था, नई दिल्ली इसमें शामिल नहीं है। सॉरी हाँ, इस साल जो किया गया था वो जो है कहाँ कहाँ किया गया है 2023 वाले में अभी तक, हाँ भोपाल में किया गया था मार्च में, गुवाहाटी में मई में, और जून में फिर इंदौर में, फिर जो है जून, फिर जयपुर।
फिर जो है फिर जो जयपुर है जुलाई में, वाराणसी है सितंबर में, और सिकंदराबाद है, सिकंदराबाद और हैदराबाद ये है अक्टूबर में। ये आपको जो है ऐसे याद रखना है कि अभी तक आठ बार जो है इसका आयोजन किया गया, किया जा चुका है। और इसमें दिया है अक्टूबर, तो अक्टूबर में कहाँ आयोजन हुआ था इसका? सिकंदराबाद, हैदराबाद में। ये हर महीने आयोजित किया जाता है। दिव्य कला मेला। नेक्स्ट क्वेश्चन, नवंबर 2023 में किस देश ने चिकनगुनिया से बचाव के लिए दुनिया के पहले दुनिया के पहले वैक्सीन आई आइक्स चिक को मंजूरी प्रदान की है? यह जो है अमेरिका ने प्रदान की है। अमेरिका में पहले chikungunya vaccine I I I X चिक इसको मंजूरी प्रदान की गई है। यह चिकनगुनिया के लिए है। नवंबर 2023 को निम्नलिखित में से किस मंत्रालय ने आईना आईना dashboard for cities portal launch किया है? यह आवासन एवं शहरी कार्य मंत्रालय ने जो है लॉन्च किया है। कौन सा ऐसे क्वेश्चन आएगा कि आएगा कि आईना डैशबोर्ड किससे संबंधित है? यह जो है आवासन एवं शहरी कार्य मंत्रालय से संबंधित है। अगला क्वेश्चन है silent conservation silent conservation from margin to the centre कला प्रदर्शनी निम्नलिखित में से कौन सा या आ, कौन सा या कौन से कथन जो है सही हैं? पहला कथन है भारत की राष्ट्रपति श्रीमती द्रौपदी मुर्मू ने नई दिल्ली में साइलेंट कला conservation from margin to the centre नामक एक कला प्रदर्शनी का उद्घाटन किया है। दूसरा कथन है इस प्रदर्शनी का आयोजन राष्ट्रीय बाघ संरक्षण प्राधिकरण द्वारा साकला फाउंडेशन के सहयोग से प्रोजेक्ट टाइगर के 50 वर्ष पूरे होने के उत्सव के रूप में मनाया जा रहा है। दोनों कथन आपके सही हो जाएंगे। कौन सा जो है आ, कौन सी प्रदर्शनी है? Silent conservation from margin to the centre. कहाँ आयोजन हुआ? दिल्ली में आयोजन हुआ। किस लिए आयोजन हुआ? राष्ट्रीय बाघ संरक्षण प्राधिकरण द्वारा राज मतलब बाघ प्रोजेक्ट जो है पचास वर्ष पूरे हुए हैं उसी के संदर्भ में आयोजित हुआ है। नेक्स्ट क्वेश्चन, अक्टूबर 2023 को प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी ने निम्नलिखित में से किस राज्य की पहली हेरिटेज ट्रेन को हरी झंडी दिखाकर रवाना किया है? यह जो है गुजरात में जो है रवाना की गई है। तीन डिब्बों वाली ट्रेन है और इस ट्रेन को एकता नगर यानी केवड़िया से अहमदाबाद के लिए जो है चलाया जाएगा। अगला क्वेश्चन, सही कथन का जो है इसमें चयन करना है। बिहार में जातिगत जनगणना रिपोर्ट के अनुसार बिहार राज्य के लगभग एक तिहाई परि, परिवार गरीबी रेखा के नीचे गुजर बसर कर रहे हैं। एक तिहाई परिवार गरीबी रेखा के नीचे गुजर बसर कर रहे हैं। दूसरा कथन है अमेरिका के न्यूयॉर्क शहर में दीपावली पर स्कूलों में पहली बार सार्वजनिक अवकाश की घोषणा की गई है। दोनों कथन आपके सही हैं। निम्नलिखित में से कौन सा अंतर्राष्ट्रीय सौर गठबंधन का पंचानबेवां सदस्य बन गया है? यह सदस्य बन गया है चिली। अक्टूबर 2023 में भारत निर्वाचन आयोग ने पाँच राज्यों की विधानसभाओं के आम चुनाव 2023 के कार्यक्रम की घोषणा की। निम्नलिखित में से कौन सा एक राज्य इसमें शामिल नहीं है? यह जो है महाराष्ट्र है। कहाँ कहाँ जो है चुनाव हुए थे? मध्य प्रदेश, राजस्थान, तेलंगाना, उसके बाद में एक है छत्तीसगढ़ और छत्तीसगढ़ और मेघालय, माफ़ करिए मिजोरम, छत्तीसगढ़ और मिजोरम, यहाँ जो है आपके चुनाव हुए थे, चुनाव हुए थे विधानसभा के। अक्टूबर 2023 में केरल, केरल के कासरगोड जिला आधिकारिक तौर पर अपने वृक्ष, फूल, पक्षी, जीव प्रजाति को नामांकित करने वाला भारत का पहला जिला बन गया है। इसीलिए यह क्वेश्चन काफ़ी इंपॉर्टेंट हो जाता है। इस सूची को सम्मिलित करना है। सबसे पहले तो आप ये, आप लोग ये याद रखिए कौन सा जिला है, वह है कासरगोड जिला, ये जिला याद रखना है। उसके बाद में देखिए कौन कौन से हैं, आधिकारिक वृक्ष कौन सा है, आधिकारिक वृक्ष है कांजीरम। और उसके बाद में है आधिकारिक पक्षी, आधिकारिक पक्षी है white white bellied sea hawk, ये हो जाएगा। और आधिकारिक फूल जो है वह जो है पेरिया पोथा, पो, पेरिया पोलाथी है। और आधिकारिक जो जीव है वो भीमन अम्मा है। ये जो है आ, हो जाएंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन, राष्ट्रीय कुशल पाक कला कार्यक्रम के संदर्भ में कौन सा कथन सही है? दो नवंबर 2023 को विद्युत मंत्रालय के अंतर्गत सार्वजनिक क्षेत्र के उपक्रमों का एक संयुक्त उद्यम ऊर्जा दक्षता सेवा लिमिटेड ने अपना अभूतपूर्व राष्ट्रीय कुशल पाक कला कार्यक्रम और ऊर्जा पंखा कार्यक्रम का शुभारंभ किया है। ऊर्जा पंखा कार्यक्रम और राष्ट्रीय कुशल पाक कला कार्यक्रम, विद्युत मंत्रालय। अगला कथन है, इस कार्यक्रम के अंतर्गत पूरे भारत में 20 lakh induction cook induction cook stove लगाने का लक्ष्य रखा गया है। अगला कथन है, इन इन कार्यक्रमों के हिस्से के रूप में ऊर्जा दक्षता सेवा लिमिटेड देश भर में एक करोड़ कुशल B B L D C पंखे और 20 लाख ऊर्जा दक्ष इंडक्शन कुक स्टोव वितरित करेगा। सभी कथन सही हैं। याद क्या क्या रखना है इसमें? एक तो एक करोड़ कुशल बी एल डी सी पंखे, 20 लाख ऊर्जा दक्ष इंडक्शन कुक चूल्हे यानी स्टोव, और विद्युत मंत्रालय ने इसको जो है आ, किया है। अगला क्वेश्चन, पश्चिमी घाट क्षेत्र में, पश्चिमी घाट क्षेत्र में मिट्टी के कटाव में बढ़ोतरी के संबंध में निम्नलिखित में से एक जो है रिपोर्ट जारी हुई है, इसके बारे में बताना है कौन से कथन आपके सही हैं। पहला कथन है, भारतीय प्रौद्योगिकी संस्थान बॉम्बे यानी आईआईटी बॉम्बे द्वारा किए गए शोध के अनुसार 1990 से 2020 के दौरान पश्चिमी घाट में मिट्टी का कटाव चौरानवे प्रतिशत बढ़ गया है। अगला कथन है, दो उन्नीस सौ नब्बे से 2020 के बीच में 121 प्रतिशत की मृदा अपरदन दर से, दर के साथ तमिलनाडु का प्रदर्शन सबसे खराब रहा है। दोनों कथन आपके सही हैं। सबसे ज़्यादा मृदा अपरदन कहाँ हुआ है? यह तमिलनाडु में हुआ है। केरल में जो है, जो मृदा अपरदन है वो नब्बे प्रतिशत है और कर्नाटक में यह छप्पन प्रतिशत है और पश्चिमी घाट में यह चौरानवे प्रतिशत है। नेक्स्ट क्वेश्चन, नवंबर 2023 में महाराष्ट्र के पुणे में प्रसिद्ध भारतीय स्काई डाइवर शीतल महाजन ने माउंट एवरेस्ट के सामने 21,500 फीट की ऊंचाई से हेलीकॉप्टर से छलांग लगाने वाली दुनिया की पहली महिला बनकर एक नई उपलब्धि हासिल की है। शीतल महाजन को किस वर्ष भारत के सर्वोच्च नागरिक सम्मान पद्मश्री से सम्मानित किया गया था? 2001 में सम्मानित किया गया था। नाम याद रखना है शीतल महाजन। क्या काम किया इन्होंने? माउंट एवरेस्ट के सामने 21,500 फीट की ऊंचाई से छलांग लगाई है। ये इकतालीस वर्षीय हैं शीतल महाजन। अगला क्वेश्चन, निम्नलिखित में से कौन सा एक कथन सही है? भारतीय रिजर्व बैंक ने बजाज फाइनेंस लिमिटेड को अपने दो ऋण उत्पादों, एक तो ई कॉम और एक है इंस्टा इंस्टा ईएमआई कार्ड के तहत ऋण की मंजूरी और वितरण को तत्काल प्रभाव से रोकने का निर्देश दिया है। अगला कथन है, नवंबर 2023 में सीबेक थॉर्न फल जीआई टैग प्राप्त करने वाला लद्दाख का चौथा उत्पाद बन गया है। दोनों कथन आपके सही हो जाएंगे। बजाज फाइनेंस लिमिटेड की दो जो है, जो ऋण उत्पाद हैं ई कॉम और इंस्टा ईएमआई कार्ड, इनको जो है बंद कर दिया गया है। सीबेकथॉर्न फल से पहले लद्दाख लद्दाख में पश्मीना जो पश्मीना शॉल होती है वो और खुबानी व लद्दाखी लकड़ी की नक्काशी को भी जीआई टैग मिला हुआ है। सीबेकथॉर्न फल को लेह बेरी या फिर लद्दाखी गोल्ड के नाम से जाना जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, नीचे दिए गए सही या सही कथन या कथनों का जो है चयन करना है। पहला है, भारी मौसमी बारिश के कारण सोमालिया में आई भीषण बाढ़ को संयुक्त राष्ट्र ने सदी की सब सदी में होने वाली सदी में होने वाली घटना करार दिया है। दूसरा कथन है, दो जलवायु संबंधी घटनाओं अल नीनो और हिंद महासागर डाइपोल के संयुक्त प्रभाव के कारण भारी मौसमी वर्षा की स्थिति उत्पन्न हुई है। दोनों कथन सही हो जाएंगे। कहाँ? सोमालिया में। और इसको जो है किसने डिक्लेयर किया है कि सदी में एक बार ऐसी घटना होती है? ये संयुक्त राष्ट्र ने डिक्लेयर किया है।
अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा देश अक्टूबर 2023 में अपतटीय अपतटीय पोत के विद्युत चुंबकीय रेलगन लॉन्च करने वाला विश्व का पहला देश बन गया है? विद्युत चुंबकीय रेलगन लॉन्च करने वाला जो है, जो देश है वो जापान है। इसके परीक्षण में समुद्री आत्मरक्षा बल ने जापानी रक्षा मंत्रालय के acquisition technology and logistics agency के साथ सहयोग किया है। यह लगभग 6.5 मैक से लेकर 7 मैक से पहुँचने में सक्षम है, जो ध्वनि की गति में लगभग सात गुना है। नेक्स्ट क्वेश्चन, हाल ही में चर्चा में रहे शहर ग्वालियर और कोझिकोड के संदर्भ में कौन बताना है कौन सा कथन सही है? इकतीस अक्टूबर 2023 को मध्य प्रदेश के ग्वालियर और केरल के कोझिकोड शहर को शहर को यूनेस्को क्रिएटिव सिटीज़ नेटवर्क में शामिल किया गया है। अगला क्वेश्चन, अगला है पॉइंट, यूनेस्को ने यूनेस्को ने ग्वालियर को संगीत के लिए और कोझिकोड को साहित्य के लिए जो है इसको चुना है। अगला कथन है, यूनेस्को ने विश्व शहर दिवस 2023 के अवसर पर यूनेस्को की रचनात्मक शहरों की सूची में पचपन नए शहरों को जोड़ा है। सभी कथन आपके सही हो जाएँगे। जो यूनेस्को क्रिएटिव सिटीज़ नेटवर्क है, ये जो है 2004 में लॉन्च किया गया था और इसमें जो अभी तक भारत के जो जोड़े गए हैं, ये जो है इस बार, अच्छा यूनेस्को में इस बार जो है पचपन शहर जो है टोटल जोड़े गए हैं, ओके, जिसमें से जो है एक ग्वालियर है, एक कोझिकोड है। ग्वालियर है संगीत के लिए और कोझिकोड है साहित्य के लिए। अगला क्वेश्चन, हाल ही में अपशिष्ट प्रबंधन हेतु तो निम्नलिखित में से किस राज्य या केंद्र शासित प्रदेश में भारत के पहले पॉलीथीन अपशिष्ट बैंक की शुरुआत की गई है? पहले पॉलीथीन अपशिष्ट बैंक की शुरुआत उत्तराखंड में की गई है। नेक्स्ट क्वेश्चन, अक्टूबर 2023 को निम्नलिखित में से किसने हरियाणा में हरियाणा में 125 पीएम श्री पीएम श्री स्कूलों का लोकार्पण किया है? किसने किया है? एक तो जो है धर्मेंद्र प्रधान जो आपके शिक्षा मंत्री हैं, एक जो हरियाणा के मुख्यमंत्री हैं मनोहर लाल खट्टर, इन दोनों ने जो है उद्घाटन किया है। केंद्रीय शिक्षा शिक्षा और कौशल विकास मंत्रालय उद्यमिता मंत्री श्री धर्मेंद्र प्रधान ने हरियाणा के मुख्यमंत्री श्री मनोहर लाल खट्टर के साथ हरियाणा को 124 पीएम श्री स्कूलों को समर्पित किया है। इसके अलावा मंत्रियों ने स्कूल ऐप और मोबाइल एप्लीकेशन निपुण निपुण को भी जो है लॉन्च किया है। केंद्रीय मंत्रिमंडल ने 11 अक्टूबर 2023 को निम्नलिखित में से किस महत्वपूर्ण रणनीतिक खनिजों के संदर्भ में रॉयल्टी दर कम करने के लिए खान और खनिज विकास और विनियमन अधिनियम उन्नीस सौ उन्नीस सौ सत्तावन की दूसरी अनुसूची में संशोधन को मंजूरी दी है? ये जो है जो रेयर अर्थ मेटल्स हैं उनको उनको जो है मतलब उनके उनकी रॉयल्टी पर छूट दी गई है। एक तो है आपका रेयर अर्थ अर्थ मेटल में लिथियम, एक नायोबियम और rare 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 earth metal जो खुद भी दिया है, तो ये आपके तीनों हो जाएंगे सही।
अगला क्वेश्चन, हाल ही में चर्चा में रहा झूला घाट सस्पेंशन पुल के संबंध में निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही है? अक्टूबर 2023 को नेपाल और भारत जोड़ने वाले बै, बैतड़ी जिले में झूलाघाट सस्पेंशन पुल पूरी तरह से चालू हो गया है। इस पुल का निर्माण महाकाली नदी के ऊपर किया गया है। अगला कथन है, यह पुल उत्तराखंड के पिथौरागढ़ जिलों को, जिले को नेपाल के बैतड़ी जिले से जोड़ेगा। ये जो है आपके तीनों कथन सही हो जाएंगे। कौन सी नदी? महाकाली नदी, झूलाघाट सस्पेंशन ब्रिज और किसको जोड़ेगा? उत्तराखंड के पिथौरागढ़ को नेपाल के बैतड़ी जिले से जोड़ेगा। अगला क्वेश्चन, निम्नलिखित में से कौन सा या से कथन गलत है? अक्टूबर 2023 को भोपाल का महिला थाना आईओसी, भोपाल का महिला थाना आईएसओ, आईएसओ मानकीकरण के लिए अंतर्राष्ट्रीय संगठन यह जो है ये प्रमाण पत्र देता है, द्वारा प्रमाणित होने वाला देश का पहला महिला केंद्रित पुलिस स्टेशन बन गया है। अगला कथन है, केंद्रीय मंत्री श्री धर्मेंद्र प्रधान ने नई दिल्ली में वेब पोर्टल अपना चंद्रयान लॉन्च किया है, जिसमें मिशन चंद्रयान थ्री पर स्कूली छात्रों के लिए गतिविधि आधारित सहायता सामग्री जैसे कि क्विज, पहेलियाँ इत्यादि उपलब्ध होंगे। दोनों कथन आपके सही हैं। महिला थाना कौन सा? भोपाल का। नेक्स्ट क्वेश्चन, हाल ही में पश्चिम बंगाल के कोलकाता के राजभवन में ब्रिटिश युग, युग की भव्यता का प्रमाण प्रति, का प्रमाण प्रतिष्ठित सिंहासन कक्ष पहली मंजिला, इसका नाम बदलकर किसके नाम पर रखा किया, रखा गया है? भारत के पहले उप प्रधानमंत्री। भारत के पहले उप प्रधानमंत्री कौन थे? सरदार वल्लभ भाई पटेल। सरदार वल्लभ भाई पटेल के नाम पर इसका नाम रखा गया है। प्रसिद्ध painting Femme, Femme de la Montre woman with watch, woman with a watch के संदर्भ में निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही है? यह जो है पाब्लो पिकासो की पेंटिंग है वुमन विद द वॉच. इसे जो है न्यूयॉर्क में सोथली की नीलामी में पाब्लो पिकासो की प्रसिद्ध painting Femme de la Montre woman with the watch के रिकॉर्ड में रिकॉर्ड एक सौ उनतालीस, एक सौ उनतालीस मिलियन डॉलर में बिकी है। इस बिक्री के साथ यह पेंटिंग पिकासो की अब तक की दूसरी सबसे महंगी पेंटिंग बन गई है। अगला कथन है, पिकासो की अब तक की सबसे महंगी पेंटिंग जो है वह लेस फ्रेम्स डी अलगर है। यह जो है 2015 में 179 मिलियन डॉलर में बिकी थी। कौन से कथन सही है? तीनों कथन आपके सही हो जाएंगे। नेक्स्ट, क्रिटिकल खनिजों के संबंध में निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही है? क्रिटिकल खनिज क्या होते हैं? क्रिटिकल खनिज वे खनिज होते हैं जो आर्थिक विकास और राष्ट्रीय सुरक्षा के लिए आवश्यक होते हैं, जैसे कि लिथियम।
इस, इन खनिजों की उपलब्धता का, उपलब्धता या भंडारण में कमी के कारण कुछ भौगोलिक स्थानों की आपूर्ति श्रृंखला में क्षरण, व्यवधान या भारी संकट भी उत्पन्न हो सकता है। केंद्र सरकार ने भारत में 30 क्रिटिकल खनिजों 30 क्रिटिकल खनिजों की पहचान अन्वेषण किए जाने के लिए पहचान अन्वेषण किए जाने के लिए की है। कौन से कथन सही है? तीनों कथन आपके सही हो जाएँगे। तीस क्रिटिकल खनिज की भारत सरकार ने पहचान की है जिस पर अन्वेषण किया जाएगा या रिसर्च किया जाएगा। निम्नलिखित में से कौन सा कथन बताना है गलत है? नवंबर 2023 में भारत के मुख्य न्यायाधीश डी वाई चंद्रचूड़ ने भारत के पहले, भारत के सर्वोच्च न्यायालय के परिसर में मिट्टी कैफ़े का उद्घाटन किया है, जो पूरी तरह से दिव्यांग कर्मचारियों द्वारा सं, द्वारा संचालित है। अक्टूबर नवंबर 2023 को महाराष्ट्र महाराष्ट्र के मुख्यमंत्री एकनाथ शिंदे ने पुणे में पुणे में छत्रपति शिवाजी महाराज की महाराज की घुड़सवारी वाली एक प्रतिमा का अनावरण किया है। इसमें से गलत कथन कौन सा है? ये दो वाला कथन सही है, क्योंकि यह जो है जो महाराज जो शिवाजी महाराज की घुड़सवारी वाली जो प्रतिमा है, इसका पुणे में नहीं, इसका जम्मू कश्मीर में जो है इसको जो है इनाग्रेट किया गया है। जम्मू कश्मीर में नियंत्रण रेखा के पास कुपवाड़ा ज़िले में छत्रपति शिवाजी महाराज की घुड़सवारी वाली एक प्रतिमा का अनावरण किया गया है और इसे जो है जो महाराष्ट्र के मुख्यमंत्री हैं उन्होंने ही जो है इसका अनावरण किया है। अगला क्वेश्चन, नवंबर 2023 में क्या कोलिंस डिक्शनरी कोलिंस डिक्शनरी को री द्वारा किस शब्द को वर्ड ऑफ द ईयर घोषित किया गया है? यह है ए आई ए आई मतलब आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस। ऑक्सफोर्ड डिक्शनरी द्वारा कौन सा शब्द घोषित किया गया है? ऑक्सफोर्ड डिक्शनरी द्वारा rizz R I Z Z, इसको जो है घोषित किया गया है। कोलिंस डिक्शनरी द्वारा ए आई को घोषित किया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन, नवंबर 2023 को सुप्रीम कोर्ट परिसर में भारतीय संविधान निर्माता डॉक्टर बी आर अंबेडकर की सात फीट ऊंची प्रतिमा का अनावरण किसने किया है? भारत के राष्ट्रपति ने। अगला क्वेश्चन, सत्ताईस अक्टूबर दो सत्ताईस अक्टूबर से पाँच नवंबर 2023 तक मुंबई में मुंबई में आयोजित 10 दिवसीय जियो जियो मामी फिल्म फेस्टिवल की मेज़बानी निम्नलिखित में से किसने की है? यह जो है मेज़बानी की है एक तो प्रियंका चोपड़ा और दूसरे जो है ईशा अंबानी, इन दोनों ने की है। सत्ताईस अक्टूबर से पाँच नवंबर तक चले जियो मामी फिल्म फेस्टिवल में मेज़बान मेज़बानी प्रियंका चोपड़ा और ईशा अंबानी ने की है। प्रियंका चोपड़ा, ईशा अंबानी और महोत्सव की निदेशक थी अनुपमा चोपड़ा। ये तीन आपको नाम याद रखने हैं।
अगला क्वेश्चन, नवंबर 2023 को भारत बायो, भारत बोटेनिक्स द्वारा निम्नलिखित में से किस शहर में अपनी अत्याधुनिक wood spread cold oil, wood spread cold oil प्रसंस्करण सुविधा खोलने की घोषणा की गई है? यह जो है राजकोट में की गई है। किसने? बोटेनिक्स ने वुड स्प्रेड कोल्ड ऑयल प्रसंस्करण की सुविधा राजकोट में। राजकोट गुजरात में वुड स्प्रिट कोल्ड ऑयल संस्करण की सुविधा संस्करण प्रसंस्करण सुविधा खोलने की घोषणा की गई है। भारत भारत बोटेनिक्स कृषि, रसायन और वनस्पति कीटनाशक उद्योग में अग्रणी कंपनी है। इसकी स्थापना के बाद यह भारत की सबसे बड़ी शीत तेल उत्पादक संयंत्र होगा। अगला क्वेश्चन, निम्नलिखित में से कौन सा भारतीय प्रौद्योगिकी संस्थान पहला संस्थान बन गया है जिसने पूर्वी अफ्रीका तंजानिया के एक द्वीप जंजीबार में अंतर्राष्ट्रीय परिसर स्थापित किया गया है? यह है आईआईटी मद्रास। आईआईटी मद्रास द्वारा अंतर्राष्ट्रीय परिसर का उद्घाटन जंजीबार के राष्ट्रपति जं, जंजीबार के राष्ट्रपति हुसैन अली मबलिनी मबनी मबिनी द्वारा किया गया है। नवंबर 2023 को उत्तर प्रदेश में भारत के दूसरे दूसरे फ्लोटिंग सीएनजी स्टेशन का शुभारंभ कहाँ किया गया है? यह किया गया है वाराणसी में। जो पहला वाला था वह जो है नमो घाट पर किया गया था। पहला वाला जो था वह जो है नमो घाट पर किया गया था और जो दूसरा वाला है इसका उद्घाटन किया गया है, इसका उद्घाटन स्टेशन गेल द्वारा उद्घाटन किया गया है हरदीप पुरी ने वाराणसी के रविदास घाट पर। इसका उद्घाटन रविदास घाट पर किया गया है। अगला है क्वेश्चन, अक्टूबर 2023 को तुर्की गणराज्य में तुर, तुर्की गणराज्य ने अपनी कौन सी वर्षगांठ बनाई है? अपनी सौवीं वर्षगांठ बनाई है, क्योंकि 2023 की लॉ लॉसेन संधि के अनुसार एशिया माइनर और ग्रेस के कुछ भाग तुर्की की प्रभुसत्ता को जो मान्यता देते थे वो ख़त्म कर दिया गया था, क्योंकि जो है तुर्की जो ऑटोमन साम, साम्राज्य था उसका विघटन हो गया था सेकेंड वर्ल्ड वॉर के बाद, first sorry first world war के बाद में। ये जो है 2024 से पूर्ण रूप से ख़त्म हो गया था और तुर्की अस्तित्व में आया था। निम्नलिखित में से कौन सा कथन गलत है? आईटी अधिनियम 2000 2000 की धारा 69 ए के तहत ऑनलाइन सट्टेबाजी प्रतिबंध जारी किया जा सकता है, बिल्कुल सही बात है। सट्टेबाजी और जुआ सातवीं अनुसूची के तहत केंद्र सूची में आते हैं, गलत कथन बताना है। सिक्किम ऑनलाइन सिक्किम ऑनलाइन सट्टेबाजी की अनुमति देता है। धारा 69 ए केंद्र सरकार के राष्ट्रीय हितों को जोखिम में डालने वाली वेबसाइटों तथा ऐपों को ब्लॉक करने का अधिकार देती है। ये वाला जो कथन है ये कथन गलत है, क्योंकि यह केंद्र सूची में नहीं, यह राज्य सूची में है। सट्टेबाजी या फिर जुआ पर जो जो विषय है यह जो है राज्य सूची के अंदर में के अंडर में आता है। नेक्स्ट कथन, नेक्स्ट क्वेश्चन।
विश्व के सबसे बड़े सौर विद्युत संयंत्र के बारे में कौन सा ऐसे कथन सही है? सौर जो विद्युत संयंत्र है ये कहाँ उद्घाटन किया गया है? यह यूएई ने विश्व के सबसे बड़े एकल साइट सौर ऊर्जा संयंत्र दो gigawatt Al Dhafra solar photovoltaic photovoltaic independent power project IPP का उद्घाटन किया है। अबू धाबी शहर से 35 किलोमीटर दूर स्थित यह संयंत्र लगभग लगभग दो लाख घरों को बिजली देने के लिए पर्याप्त बिजली का सृजन करेगा। सालाना सालाना दो पॉइंट चार मिलियन टन कार्बन उत्सर्जन विस्थापित होने की उम्मीद है। कौन से कथन जो है सही है? दोनों कथन सही हैं। नवंबर 2023 में किस देश में स्थित यूट्रेक्स यूट्रेक्स विश्वविद्यालय के वैज्ञानिकों ने लुप्त महाद्वीप अर्ग, अर्ग, अर्गालैंड अर्गालैंड की खोज की है? नीदरलैंड में स्थित जो विश्वविद्यालय है यूट्रेक्स, उसने जो है अर्गालैंड की खोज की है। और ये अर्गालैंड कहाँ पर है? यह जो है ऑस्ट्रेलिया के पश्चिम साइड में है, पश्चिमी ऑस्ट्रेलिया के पास में है। महिला आरक्षण विधेयक, महिला आरक्षण विधेयक 2023 के संबंध में सही कथन या कथनों का जो है चयन करना है। दो सितंबर 2023 में लोकसभा और राज्यसभा दोनों ने महिला आरक्षण विधेयक 128वां संशोधन विधेयक अथवा नारी शक्ति वंदन अधिनियम पारित किया है। ये कथन सही हो गया। अगला कथन है, इस विधेयक में लोकसभा और राज्यसभा में महिला सीटों के लिए कुल एक बटे तीन जो है सीटें आरक्षित करने का प्रावधान है। कथन सही है। मौजूदा विधि के अनुसार अगली परिसीमन प्रक्रिया यानी 2031 की जनगणना के बाद ही संचालित किया जा सकता है। तब तक इस अधिनियम के लागू होने के लिए कोई आसार नहीं बन रहे हैं। तो तीनों कथन आपके सही हो जाएंगे। एक सौ अट्ठाईसवां संविधान संशो-, संविधान संशोधन विधेयक है और एक सौ छवां जो है संविधान संशोधन है। नेक्स्ट क्वेश्चन, अक्टूबर 2023 को उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ ने योगी आदित्यनाथ ने निम्नलिखित में से कहाँ पर प्रस्तावित पशु चिकित्सा विज्ञान महाविद्यालय का निर्माण कार्य प्रारंभ करने का निर्देश दिया है? गोरखपुर में। अगला क्वेश्चन, हाल ही में एलान मस्क के स्टार्टअप जो है न्यूरालिंक, न्यूरालिंक को अमेरिकी, अमेरिकी एजेंसी एफडीए की, की तरह से दिमागी, इंसानी दिमाग में ब्रेन चिप इम्प्लांट करने की मंजूरी मिल गई है और जल्द ही इस पर ट्रायल शुरू किया जाएगा। कृषि एवं किसान कल्याण विभाग ने Wadhwani institute of artificial intelligence Wadhwani AI के सहयोग से कृषि twenty four twenty four cross seven platform का विकास किया है, जो कृषि सूचना निगरानी एवं विश्लेषण के लिए गूगल डॉट ओ आर जी की सहायता से चलने वाला स्वदेश चलने वाला स्वचालित कृत्रिम बुद्धिमत्ता संचालित समाधान है। दोनों कथन आपके सही हो जाएंगे। न्यूरालिंक वाला जो प्रोजेक्ट है वो ईरान इलॉन मस्क का है और इसको जो है मंजूरी मिल गई है। दूसरा है Wadhwani institute of artificial intelligence, यह जो है किसान कल्याण विभाग के साथ मिलकर एक जो है इसने प्लेटफॉर्म लॉन्च किया है। यह जो है गूगल डॉट ओ आर जी की सहायता से चलेगा और यह जो है स्वचालित पहला कृत्रिम बुद्धिमत्ता संचालित जो है समाधान हो जाएगा। ओके, अगला क्वेश्चन, निम्नलिखित में से कौन सा यह से कथन गलत है? डेनमार्क के कोपेनहेगन विश्वविद्यालय के शोधकर्ताओं के अनुसार विश्व के ग्रीनलैंड क्षेत्र में समुद्र का तापमान, विश्व के ग्रीनलैंड क्षेत्र में समुद्र का तापमान टू पॉइंट टू से लेकर पॉइंट फाइव डिग्री सेंटीग्रेड बढ़ने से ध्रुवीय भालू की संख्या पिछले बीस हज़ार वर्षों में घटी है। अगला कथन है कि नवंबर 2023 को भारत ने फिलिस्तीन में फिलिस्तीन में इजरायली बस्तियों के खिलाफ रखे संयुक्त राष्ट्र संघ के प्रस्ताव के पक्ष में मतदान किया। इस प्रस्ताव के समर्थन में 145 लोगों ने अपना वोट दिया। जो है दोनों कथन सही हैं। तो इतने क्वेश्चन हो गए आपके। ये सारे क्वेश्चन आपके नवंबर माह के लिए इम्पोर्टेंट थे। अगला वीडियो जो है आएगा वो अक्टूबर माह के जो क्वेश्चंस एक जो वीडियो बनाया गया है उसके बाद में अक्टूबर माह के कुछ जो है प्रैक्टिस सेट जो है वाले क्वेश्चन होंगे, वो वाले जो है लेकर आएंगे। तो वीडियो अगर जो पसंद आया हो तो चैनल को सब्सक्राइब करिए, लाइक करिए। Thank you.